हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ रोज़ की तरह आप सब अच्छे होंगे। हम महिलाओं का दिन का आधा से ज़्यादा वक्त kitchen के कामों को करते हुए ही गुजर जाता है। यही वजह है कि वो अपने लिए बिल्कुल भी वक्त नहीं निकाल पाती। महिलाओं के इस घर और kitchen के कामों को आसान बनाने के लिए मैं आज कुछ ऐसे टिप्स और हैक्स लेकर आई हूँ जो उनके कामों को काफ़ी ज़्यादा आसान बनाएँगी। तो वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, एंड तक ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। आज का मेरा पहला टिप है इस तरीके के चश्मे के केस को लेकर। इस तरीके के पुराने चश्मे के केस हमारे घर में एक आध ज़रूर पड़े रहते हैं, तो इनको भी हम लोग रीयूज़ कर सकते हैं। बहुत ही काम में हम इसको ले सकते हैं। जैसे हम लोग कभी ट्रैवल कर रहे होते हैं तो हमें कुछ मेडिसिन ज़रूर हम कैरी करते हैं जो हमें रास्ते में कभी भी जिसकी ज़रूरत पड़ सकती है। तो हम लोग इस केस में वो सारे मेडिसिन जो हमें ट्रैवलिंग के टाइम में, जैसे पेन किलर हो गया या कुछ भी, आप इसमें रख कर अपने बैग में इसको रख सकते हैं। बिल्कुल भी पता भी नहीं चलेगा कि इस केस के अंदर आपने मेडिसिन रखा हुआ है और अच्छा भी लगेगा और हमारा जो पुराना घर में पड़ा हुआ सामान है उसको हम यूज़ भी कर सकते हैं। है तो बहुत छोटी सी टिप, लेकिन बहुत अच्छी है, बहुत काम आने वाली है आपको। और हमारा जो पुराना सामान है जिसको हम फेंकने वाले हैं उसका हम लोग यूज़ भी कर सकते हैं। एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। देखते हैं अगली टिप कौन सी है। हम लोग रात में अच्छे से खाना खाने के बाद हमारा जो सिंक होता है ना उसको अच्छे से वॉश कर देते हैं, साफ़ कर देते हैं। लेकिन क्या होता है, लाइट्स ऑफ होने के बाद जो भी उसमें कीड़े मकोड़े या छोटे मोटे cockroach होते हैं ना, वो निकलना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से सुबह में हमें फिर से उसकी अच्छे से क्लीनिंग करनी पड़ती है। उसके बाद ही हम उसमें कोई काम कर पाते हैं। तो आज आपके लिए बहुत ही अच्छा तरीका लेकर आई हूँ, जिसके यूज़ करने के बाद आपकी ये जो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ये सॉल्व होने वाली है। तो उसके लिए आपको ऐसे मेडिसिन चाहिए। आपके पास अगर एक्सपायरी है तो आप वो ले लें, अगर एक्सपायरी नहीं है तो एक आध जो रेगुलर हम यूज़ करते हैं आप उसमें से भी ले लें। तो इस तरीके से दो यहाँ पर मैंने मेडिसिन ले ली है। ये मेरी एक्सपायरी है तो आ, मैंने इसको यूज़ कर लिया। तो आप एक स्पून की हेल्प से इसको अच्छे से प्रेस करते हुए पाउडर बना लें। एक्सपायरी मेडिसिन तो हम सबके घर में एक आध इस तरीके की पड़ी मिल ही जाती है, तो इसको फेंकने से पहले एक बार इस तरीके से इसको यूज़ ज़रूर करिएगा। तो पाउडर बनाने के बाद इसको आप एक बाउल में डाल लें और इस तरीके से, और उसके बाद उसमें थोड़ा सा पानी डाल दें। पानी डालने के बाद आप कोई भी पाउडर, टेलकम पाउडर जो आपके पास हो, जिसकी फ्रेगरेंस आपको पसंद हो, बस आप वो वाले फ्रेगरेंस वाले पाउडर उसमें डाल दें। मेरे पास ये वाला था तो इसको मैंने इसमें डालकर अच्छे से मिला लिया है। तो क्या होता है, सिंक एरिया एक ऐसा होता है कि जिसको हम अच्छे से अगर क्लीन ना करें तो उसमें जितने भी कीड़े मकोड़े होते हैं ना वो बाहर आने लगते हैं, जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ख़राब करती है। तो इसको क्या करना है, ये मिक्सचर तैयार करने के बाद जो हमारा ड्रेन एरिया है ना, थोड़ा सा आपको वहाँ पर ये काम आपको रात में जब आप सारे काम कर लेना और सिंक वगैरह साफ़ करने के बाद ये करिएगा। तो ड्रेन में थोड़ा सा डालने के बाद थोड़ा इधर उधर सिंक में भी इसको डालकर छोड़ दें और थोड़ा सा जो पाउडर होता है ना, उसको भी ड्रेन एरिया के आसपास थोड़ा सा छिड़क दे। आप देखते होंगे पाउडर वाली कोई भी चीज़ अगर आप चींटी है या cockroach वगैरह है वहाँ पर डाल देंगे ना तो उसको वो क्रॉस नहीं करता है, कोई भी पाउडर वाली चीज़। तो बस पाउडर वहाँ पर आप डाल दीजिएगा ना तो बिल्कुल भी जो अंदर से ड्रेन एरिया से छोटे छोटे कीड़े आते हैं ना वो बिल्कुल भी नहीं आएंगे। और सुबह उठने के बाद बस सबसे पहले आप इसको पानी से उसको वॉश कर दें तो आप देखिएगा एक अच्छी सी खुशबू भी आएगी, जिसको हमने पाउडर डाला है ना, जिसकी वजह से बहुत अच्छी सी स्मेल भी आएगी और हमारा जो सिंक है वो बिल्कुल भी गंदा भी नहीं रहेगा। बस आपको थोड़ा सा इस तरीके से पानी से उसको साफ़ कर देना है तो आपका सिंक जो है वो अच्छे से चमक जाएगा और क्लीन हमेशा रहेगा और बहुत ही अच्छे से हाइजीनिक रहेगा। तो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। देखते हैं अगला हैक कौन सा है। इस तरीके के छोटे छोटे क्लचर्स तो हम सब लोग यूज़ करते हैं, लेकिन क्या होता है थोड़ी दिन में इसमें रस्ट लगना स्टार्ट हो जाता है, जंग लगने स्टार्ट हो जाता है, जिसके बाद वो अच्छे से वर्क नहीं करता है, जिसको हम लोग फिर लगाना पसंद नहीं करते हैं। तो आप क्या करिएगा, जब भी इस तरीके का नया क्लचर ख़रीद कर लेकर आए ना तो इस तरीके का ट्रांसपेरेंट नेल पेंट आप रखें और उसको है ना ये जो पेंच वाला एरिया होता है आप यहाँ पर इसको लगा दें। तो इससे क्या होगा कि उसमें बिल्कुल भी जंग नहीं लगेगा। आप चाहे तो कोई सा भी कलर का लगा सकते हैं, लेकिन क्या होता है ट्रांसपेरेंट लगाने से बिल्कुल भी पता नहीं चलता है कि हमने उसमें नेल पेंट लगाया हुआ है। तो इस तरीके से लगाने के बाद उसमें बिल्कुल भी रस्ट नहीं लगेगा, जंग नहीं लगेगा और बहुत दिन तक हमारा ये क्लचर हम इसको यूज़ कर पाएंगे। है तो बहुत छोटी सी टिप, लेकिन बहुत काम आने वाली है। एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक कर दीजिएगा और मेरा ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। देखते हैं अगली टिप कौन सी है। तो यहाँ पर ले लिया है मैंने दो कंघी। कंघी को हम लोग अक्सर यूज़ करते हैं अपने बालों में कंघी करने के लिए, अपने उन्हें संवारने के लिए। पर आज जो मैं आपको तरीका बताने वाली हूँ ना, उसके बाद आप कंघी को यूज़ करने का तरीका ही आपका बदल जाएगा। तो उसके लिए आपको यहाँ पर ले लेना है कोई भी कपड़ा और इसको इस तरीके से आपको काट लेना है। इतना काटना है कि आप उसको है ना कंघी के ऊपर उसको लपेट सके। तो इस तरीके से कैंची के हेल्प से आ, मैंने आ, कपड़ा है ना काट लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, कंघी के ऊपर इसको पूरा इस तरीके से उसको फिट कर लेना है। और ये थोड़ा सा ढीला लग रहा है तो उसको आप क्या करिए, रबर बैंड हो या कोई भी कपड़ा या जो रस्सी होती है ना उससे भी आप बांध सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पर रबर बैंड था, उसको मैंने इसमें लगा दिया। उसके बाद आपको उसको भिगा लेना है पानी से। उसके बाद उस पर टूथपेस्ट इस तरीके से लगाना है। टूथपेस्ट को हम लोग दांतों में मंजन करने के अलावा भी बहुत चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर इसको हम लोग यूज़ करने वाले हैं फ्रिज की डोर को क्लीन करने के लिए। फ्रिज की डोर की जो रबर होती है ना, हम लोग पूरा फ्रिज तो क्लीन कर लेते हैं पर इन्हें क्लीन करना भूल जाते हैं या फिर क्लीन होता नहीं है। तो अगर ये ना गंदा हो जाए या क्या होता है कि रबर जब ख़राब हो जाता है तो हमारा फ्रिज जो है ना बिल्कुल भी ख़राब हो जाता है, उसकी कूलिंग बंद हो जाती है। तो इसको भी हमें बराबर से क्लीन करते रहना चाहिए। तो कंघी की हेल्प से इस तरीके से आप देख सकते हैं कितनी सारी गंदगी इसमें से निकली है।
तो कल कंघी में इस तरीके से कपड़ा लगाने के बाद, आप पेस्ट लगाने के बाद आप इस तरीके से क्लीन करिएगा ना तो आपका जो फ्रिज का जो रबर है ना, डोर का जो रबर है ना, बहुत अच्छे से ये क्लीन हो जाता है और एकदम क्लियर हो जाता है। एक बार आप अंदर उसको डाल के भी देखिएगा, बिल्कुल भी उसमें कोई भी गंदगी नहीं बची रहेगी। I hope आपको ये ट्रिक ज़रूर पसंद आई होगी। ये तो मेरे आज के कुछ छोटे मोटे टिप्स और ट्रिक्स अगर पसंद आए हैं तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। मैं अपने चैनल पर ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ लेकर आती रहती हूँ। आपका वीडियो देखने के लिए दिल से थैंक यू.